नमस्ते भारत, आप सुन रही हैं women TV India news story. आज है 15 अक्टूबर। हमारी सूचना सखी पत्रकार renu dhiman के हवाले से प्रस्तुत है आज की यह खबर। कैथल में मां और बेटी का हुआ बेरहमी से कत्ल, नहीं आया कोई बचाने। हरियाणा के कैथल के गांव मोहना में मां और बेटी का बेरहमी से कत्ल कर दिया गया। वारदात में महिला का बेटा गंभीर रूप से घायल बताया जाता है, जिसे पूंडरी के एक निजी अस्पताल में भर्ती करवाया गया है। एसएचओ निर्मल ने बताया कि महिला गीता गांव के बाहरी क्षेत्र में रहती थी। यही कारण रहा कि हत्या की जानकारी लोगों को सुबह के समय ही मिल पाई। उन्होंने बताया कि अभी महिला के बेटे शुभम का अस्पताल में इलाज चल रहा है। शुभम द्वारा जानकारी मिलने के बाद ही पुलिस अपनी कार्यवाही आगे बढ़ाएगी। शुभम के अभी बयान नहीं हो पाए हैं। जैसे ही शुभम कोई जानकारी देता है तो इसके बाद हत्याकांड से पर्दा उठने की संभावना है।
सूचना मिली थी सुबह पुलिस को, तो यहाँ पे एक औरत है मृतका गीता नाम की और उसकी बेटी, उसका मर्डर हुआ है। उसमें हमारी थाने की टीम तुरंत पहुँच गई थी और बाकी आगे की जांच हम लोग कर रहे हैं।
तो क्या लगता है?
अभी देखिए कहना बहुत ही जल्दीबाजी होगी, तो बाकी अभी हम जैसे ही कुछ अपडेट होगा आपको बताएंगे।
सर तीसरा जो इनका बेटा था उसकी हालत ठीक है?
और वो आउट ऑफ डेंजर डेंजर।
महिला गीता अपने बेटे शुभम और सुविधा के साथ गांव के बिल्कुल बाहरी इलाके में रहती थीं, इसलिए जब यह हादसा हुआ तो शोर सुनकर कोई भी उनकी सहायता के लिए नहीं पहुंचा।
ये ताऊ के लड़के हैं जी।
तो आपको कैसे पता लगा ये?
मैं रात को घर सो रहा था जी, साढ़े ग्यारह गुरा की बात है, तो अचानक मैंने किलकी सुनाई दी, तो मैं न लट्टू बाला तो देखा भाई किलकी पड़ रही, तो फिर मैंने इसके भाई पर फ़ोन करा दर्शन पर, दर्शन तक गया भाई किलकी पड़ रही यार आ जा। तो इन्ना इस दूसरे भाई पर फ़ोन करा सीलू सुशील पर सड़क वाले घर वाले पर, भाई न्यू न्यू करके आ जा तो भाई किलकी पड़ रही। तो आगा मैं तो आंदा नहीं भाई, मैं चल मैंने टीटू का नंबर दे देता हूँ, इसके भाई है जो छो-, छोटा लड़का है इसका, मेरे ताऊ का छोटा भाई है इसका लड़का है जो विक्रम का, तो उस पर फ़ोन करे उन्होंने, मैं, मैंने उसके अगला बात करी उसकी घरवाली के साथ, मैं कहा टीटू न्यू न्यू बात हो रही यार किलकी पड़ रही थमा जो। तो उसकी गाड़ी ने कहा चलो आवा, तो मैं घर तो अपने बाहर निकल का चौक पे आ गया जी। चौक पर आए पीछे मैं ना इनकी वेट करी भाई आवांगे पाँच चार मिनट में। दर्शन ऊपर कोठे पे गया था, चल भाई आ जाएंगे तीनों खट्टी चल लांगे। मैंने पाँच दस मिनट बाट बाट देखा जी उठा चौक पा, मैं भी अपने घर वापसी चले गया। तो सवेरी पाँच चाली के पाँच पचपन के इसी हो रहा था। इसका लड़का आया छोटा है जो सूक्ष्म, मेरे घर आया बाज का, वो बोलिया अंकल पानी दे दे मैंने। तो मैं बाहर निकड़ी एकदम घर वाली बाहर निकड़ी, देखा भी खून में लथपथ था। तो खून में लथपथ के लिए मेरे पास फ़ोन करे भाई आ जा, यो सूक्ष्म आया। वो बोलिया भाई देखा उसका गो था जी, सिर पट रहा था उसका, सारा खून में लथपथ था। वो बोले अंकल पानी दे दे मेरा पानी और कुछ की हुई, तो उसका पानी पिलाया। तो मैंने बच, वो पानी पिलाया, पीछे मैंने अपने चाचे का लड़का ये सन्नी है, इसको मोटरसाइकिल पे बिठा के और वो गुरु नानक हॉस्पिटल में भेज दिया जी।
तो यहाँ नहीं देखा आपने आके?
नहीं रात तो ये फिर पहले घर के आएंगे जी। देखो मैं कैसे एक विधवा लगाई के घर कैसे रात को ग्यारह बजे कूद सकता हूँ।
कितने बच्चे हैं?
एक सूक्ष्म है जी लड़का, एक आठ साल की लड़की है और घर वाली है गीता।
तो ये सुबह पता लगा आपको फिर?
नहीं मुझे तो रात को ग्यारह बीस पे पता था सर, मैंने इनको भाइयों को बता दिया। लड़के का नहीं कोई नहीं आया जी, मैं चौक पे, लेकिन मैंने वेट की तो।
लेकिन कोई नहीं आया यहाँ मदद करने।
नाम है।
तो सरपंच साहब आपको कैसे पता लगा?
मेरे को सुबह छः पैंतीस पे इनके पड़ोस में मन, मनोज नाम का लड़का रहता है, इन्हीं के परिवार में से है, तो उसका फ़ोन आया भाई यहाँ पे आ जाओ। मैंने कहा क्या बात हुई है? वो कहता आप यहाँ पे आ जाओ। तो मैं यहाँ पे आया हूँ, तो उसी टाइम फिर मेरे को बताया इन्होंने भाई यहाँ मर्डर हो गया रात को। तो मैंने उसी टाइम छः पैंतीस के पे मेरे को कॉल आई थी मनोज की, तो छः चालीस पे मैंने 112 नंबर पे कॉल कर दी थी। उसके बाद फिर 10 मिनट में ही यहाँ।
मौके को देखकर पता लगता है कि हत्या करने आए लोगों ने मां और बेटी की बेरहमी से हत्या की है। जिस कमरे में उनकी हत्या हुई उसके अंदर और बाहर फर्श पर चारों तरफ खून फैला हुआ था। गीता का शव फर्श पर खून से लथपथ पड़ा था। सुविधा का शव खून से लथपथ बेड पर पड़ा मिला। उसके शरीर पर तेज धार हथियार से कई वार किए गए थे। आसपास बिखरे सामान और अस्त व्यस्त कमरे को देखकर अंदाज़ा लगाया जा सकता है कि महिला ने हमलावरों का डटकर मुकाबला किया और अपने बच्चों को बचाने के लिए खूब संघर्ष किया। बेड के गद्दे और तकिए नीचे फर्श पर बिखरे पड़े मिले। बताया जाता है कि महिला के पति ऋषि की एक साल पहले हार्ट अटैक से मौत हो गई थी। पुलिस हत्या के कारणों के पीछे ज़मीनी विवाद से भी इनकार नहीं कर रही। इस खबर से संबंधित सूचना अभी बस इतनी ही। अगली खबरों के लिए सुनते और देखते रहिए women tv india.